Hello everyone and welcome back to my channel. My name is Surbhi. मैं law of attraction coach, tarot and angel card reader, angel therapist and Usui Reiki healing master teacher हूँ। सो, फिर से आ गई हूँ मैं डे टू की हमारे law of attraction की प्रैक्टिस के लिए, जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं thamagic बुक से लिया गया है एंड आज डे टू है। I really hope कि आप लोगों ने डे वन की प्रैक्टिस कर ली है। Count your blessings, gratitude journal किस तरीके से लिखते हैं, अगर आपने नहीं देखा है, नहीं प्रैक्टिस किया है तो पहले डे वन पर जाइए। डे वन से सीरियल वाइज हम इन प्रैक्टिसेस को करने वाले हैं, ठीक है। अगर आपने डे वन के पहले के वीडियोस भी नहीं देखे जो कि डिटेल में समझाया गया है, उसके लिए भी आप पहले वीडियोस देखें, उसके बाद ये एक वन बाय वन प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। तो आज डे टू है आई और सुबह की जो gratitude Practice है उसे आपको करना है अट्ठाईस जुलाई तक, ठीक है। डेली आप gratitude journal की प्रैक्टिस को करते जाएंगे और आज की जो प्रैक्टिस है ये आज की प्रैक्टिस को भी आपको अब अट्ठाईस जुलाई तक करते जाना है, ठीक है। ये दो प्रैक्टिस है जो आपको आ, करते जाना है लास्ट तक, ठीक है, डेली करना है, ठीक है। अब आज का जो टॉपिक है वो है gratitude रॉक, ठीक है। gratitudestone भी बोल सकते हैं, gratitude रॉक। तो ये है मेरा स्टोन, ये है gratitude रॉक, ठीक है। अब इसे आपको मिलेगा कहाँ, ये आप कहीं से भी ले सकते हैं। अगर आपके घर के बिल्डिंग के नीचे या आपके आसपास स्टोन्स हैं, ठीक है, जो आपको अट्रैक्ट कर रहा है स्टोन्स, ऐसे स्टोन्स जो छोटा हो, आपके फीस्ट बन सके, ठीक है, आप पाम के अंदर रख सके, ऐसा स्टोन आपको लेकर आना है। आप जाइए बाहर, जैसे कि मैंने कल के वीडियो पे बोल रखा था कि आपको एक स्टोन ऐसे ढूंढ कर लाना है, तो आज से हमारी प्रैक्टिस स्टोन की होगी। किस तरीके से होगी ये डिटेल में पूरे वीडियो में मैं बता दूंगी। एंड येस, अगर कुछ भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेशन में पूछ सकते हैं और प्रैक्टिस करने के बाद भी कमेंट सेशन में आप बताएंगे कि आपका एक्सपीरियंस क्या है, ठीक है। ये चीज़ आप रेगुलर करेंगे। अब कुछ डाउट्स रहेंगे तो आप क्या करेंगे, पहले सेम वीडियो को दो तीन बार देख लीजिएगा। हो सकता है दो तीन बार देखने से आपकी जो डाउट है वो क्लियर हो जाए। अगर फिर भी नहीं होती है तभी आप जो है कमेंट कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपकी जो डाउट है वो सॉल्व कर दी जाएंगी। और जो जो लोग हाइट को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, Conceive करने के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो लोग इन प्रैक्टिसेस को कंटिन्यू रखिए, हाइट एंड Conceive हो जाएगा। हमारी gratitude की प्रैक्टिस से हम कोई भी चीज़ को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। साथ में healings लगाएंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर healings का आपको कुछ भी नहीं मालूम है कि healings क्या होती हैं, किस तरीके से लगाई जाती हैं, तो आप मुझे Thank you so much. तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine one six seven nine one seven six four four पर। अब आपने सोचा रहेगा कि ये एम्बुलेंस की आवाज़ आ रही है तो मैंने gratitude क्यों किया, ठीक है, thank you क्यों बोला। Thank you मैंने इसीलिए बोला कि एम्बुलेंस जा रही है तो ये साइन हो रहा है कि मैं सेफ हूँ, ठीक है, मैं हेल्दी हूँ, तो इसीलिए मैंने gratitude का एक्सप्रेशन दिया है, एक्सप्रेस किया है मैंने gratitude, ठीक है। मेरे फैमिली वाले सब हेल्दी हैं, मैं हेल्दी हूँ, इसलिए मैंने एम्बुलेंस का आवाज़ सुनकर मैंने thank you बोला है यूनिवर्स को, ठीक है। तो इसी तरीके से जब आप प्रैक्टिस करते जाएंगे आप भी सीख जाएंगे कभी gratitude एक्सप्रेस करना है, कभी आप जो है ग्रेटफुल होंगे, ठीक है। ये एक नेचुरल बन जाएगा आपके लिए, एक नेचर बन जाएगा ग्रेटफुल होने वाला। नाउ अब जैसे कि आपने रॉक को आप मिल गया है, अब हमें करना क्या है इस प्रैक्टिस को, ठीक है। Gratitude रॉक हम हम लेके आ चुके हैं, जो भी हो छोटा सा एक लेके आइएगा जो आपको हर्ट नहीं करे, क्योंकि इसको हम लोग को डेली प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो इसी तरीके से एक रॉक लेके आइए जो आपको सेफ लगे, जो आपको कंफर्टेबल लगे, जो आपको पसंद आए, जिससे आप अट्रैक्ट हो, ठीक है ना। अब हमें gratitude journal डेली करना है और ये gratitudestone का भी डेली करना है। अगर आपने thesecret movie देखी है तो उसमें एक, एक, एक ऐसा एपिसोड दिखाया गया है जहाँ पर एक फादर, ठीक है, उनका जो चाइल्ड है वो बहुत बीमार है, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, gratitudestone लेकर आते हैं और फिर डेली उस स्टोन को gratitude देते हैं, डेली उस स्टोन के बारे में सोचकर तीन चीज़ों के लिए कुछ gratitude एक्सप्रेस करते हैं। तो उनका जो चाइल्ड है, उनका जो बच्चा है, वो कंप्लीट रिकवर हो जाता है, कंप्लीटली हील हो जाता है। अब अगर आपने ये स्टोरी नहीं देखी है तो मैं बोलूँगी कि आप thesecret movie को देखिए। अगर मुझे मिलता है तो मैं यूट्यूब में ही फ्री जो मूवी है वो मिल रही है, आप सर्च कर सकते हैं, हिंदी वर्जन है, इंग्लिश वर्जन है। तो अगर आपको चाहिए तो ये डिस्क्रिप्शन पे ज़रूर दे दूंगी, आप देख लीजिए, या फिर आप खुद सर्च करके ये मूवी को देख सकते हैं। इसमें ये thesecret movie में ये स्टोरी है। एंड अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा कि आपने देखी है ये स्टोरी, आपको पता है, ठीक है। सो इसमें क्या होती है, gratitudestone की प्रैक्टिस से आप ग्रेटफुल होते हैं और ये स्टोन जो होती है ये मैजिकली काम करती है। अब पहले हम जब सुबह उठते हैं तभी gratitude journal लिखेंगे एंड ये जो ग्रैटिट्यूड रॉक स्टोन है हम इसको रात को सोने से पहले करेंगे। Gratitude journal में हम क्या करते हैं, जो जो चीज़ हमारे पास है उसके लिए हम ग्रेटफुल होते हैं। ग्रैटिट्यूड रॉक स्टोन में हम क्या करेंगे, आज के पूरे दिन में क्या-क्या चीज़ें हुआ है, ठीक है, क्या-क्या अच्छी चीज़ें हुई है, क्या-क्या पॉजिटिव वाली चीज़ें हुई है, उसके लिए हम gratitude एक्सप्रेस करेंगे यूनिवर्स को, मदर अर्थ को, या जिनको भी आप मानते हैं, जो भी भगवान को आप मानते हैं उनको आप gratitude एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है।
अब ये प्रैक्टिस रात को सोने से पहले आपको करनी है। जब आप सोचो सोने जा रहे हो तभी आपको ये प्रैक्टिस करना है। अब आप बोलोगे कि मुझे याद नहीं रहेगा, तो आपके बेड के पा, पास में जहाँ पर आप अलार्म क्लॉक रखते हैं या आपके बेड के बाजू में जगह होगा या आप मोबाइल जैसे रखते हैं, वैसे एक जगह पर आपको ये स्टोन रखना है ताकि आपको याद रहे सोने से पहले आपको इस प्रैक्टिस को करना है। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में थोड़ी दिक्कतें होंगी, लेकिन जब आप डेली प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर कर देंगे, ये आपका नेचर बन जाएगा, ये आपका नेचुरल हैबिट बन जाएगा कि gratitude stone, ये जो gratitude Rock प्रैक्टिस है इसे करना ही है, ठीक है। तो gratitude journal हमें मॉर्निंग में करना है, gratitudestone जो है, gratitude रॉक जो है, इसको हमको रात को सोने से पहले करना है, ठीक है। अब जैसे मैंने बताया gratitudestone की जो प्रैक्टिस है, gratitude रॉक की जो प्रैक्टिस है, इसे हम क्या करेंगे, अपने फीस्ट पर लेंगे, ठीक है, यहाँ पर ऐसे रखेंगे अपने राइट हैंड पर, और पूरे दिन में क्या-क्या पॉजिटिव चीज़ें हुई हैं लाइन वाइज आप उसे याद करोगे। लाइक आप सो के उठे हो, उसके बाद आपने क्या-क्या आपका डेली रूटीन फॉलो किया है, उसमें क्या-क्या अच्छी चीज़ें हुई हैं, उसके बारे में आप रिकॉल करोगे और उसके बाद एक एक चीज़ों के लिए आपको gratitude देना है, एक एक चीज़ों के लिए आपको ग्रेटफुल होना है, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल कि मैं आपको अगर समझाने के लिए बोलूँ कि क्या एग्जा-, क्या दूँ, तो thank you universe, आज मैं जिंदा हूँ। Thank you universe, आज मैंने एक नई सुबह देखी है, ठीक है। इस तरीके से thank you universe, आज आ, मुझे अच्छा खाना मिला है, ठीक है। Thank you universe, आज मुझे पहनने को अच्छे कपड़े मिले हैं आज के दिन, ठीक है। ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, लेकिन आपके रूटीन में क्या-क्या अच्छी चीज़ें हो रही है, क्या-क्या पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं, वो सारी चीज़ें इस gratitudestone पर आपको बोलनी है पकड़कर, ठीक है। अब इससे होगा ये कि सुबह जब आप उठते हैं तभी आप पॉजिटिव स्टेट में, ग्रेटफुल वाले स्टेट पर उठते हैं, ठीक है। उठ के ही जब आप प्रैक्टिस करते हैं आपका पूरा दिन पॉजिटिव और gratitude में जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने दिन की शुरुआत ही पॉजिटिव और gratitude के साथ किया है। रात को जब हम सोने जा रहे हैं तभी भी हम ग्रेटफुल होकर जा रहे हैं, हम पॉजिटिव होकर जा रहे हैं। हो सकता है किसी किसी का दिन नेगेटिव गया हो, कोई कुछ ऐसा चीज़ें हो, ऑफिस में बॉस ने डांट दिया या कुछ टाइम पर आप, आप प्रेजेंटेशन कंप्लीट नहीं कर पाए, कुछ ना कुछ नेगेटिव भी हो सकती है। लेकिन हम क्या करेंगे, सोने से पहले हम पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर ध्यान देंगे, तो इससे क्या होगा, हमारी नींद अच्छी आएगी, नींद अच्छी आएगी तो स्ट्रेस नहीं रहेगी, हमें, हम हेल्दी रहेंगे, ठीक है ना। तो इसीलिए हम सो, सोने से, सोने जाने से पहले भी हम पॉजिटिव होकर जाएंगे, ठीक है। अब ये जो हम प्रैक्टिस करेंगे, अभी सोचो हम लोग ने इसे डेली प्रैक्टिस किया, ठीक है।
हमने इसे डेली प्रैक्टिस किया। अब क्या होता है, कभी सोचो आपका मूड खराब है, ये मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, आ, ये ये मुझे ये बुक पर नहीं लिखा है, ठीक है, ये प्रैक्टिस। अब इसमें जब हम gratitude पॉजिटिव वाली एनर्जी डालते जाएंगे ना, हमें तो पता है पूरे यूनिवर्स में हर चीज़ एनर्जी है, हम इसे डेली पॉजिटिव वाली चीज़ें बोलते हैं, इसे डेली हम thank you बोलते हैं। अब कभी भी आपका मूड ख़राब रहा, कभी भी आप बहुत डाउन फील कर रहे हो, जस्ट इसको पकड़ो, अपने फीस्ट में रखो और आंख बंद करके इसे होल्ड करो। इससे एनर्जी आपको मिलेंगी पॉजिटिव वाली, इससे आपकी एनर्जी जो है वो हाई वाइब्रेशन पर चली जाएंगी। ये मैं खुद प्रैक्टिस करती हूँ तो मैं ये आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो इस <laughs> इसी से आपको क्या करना है, इसी से आपको क्या करना है, आपको पॉजिटिविटी भी मिलेंगी, लेकिन थोड़ा प्रैक्टिस करने के बाद, ठीक है। तो हम इसे डेली प्रैक्टिस करेंगे रात को सोने से पहले। I hope कि आपको ये समझ गया होगा। आज की जो प्रैक्टिस है ये आपको रात को सोने से पहले ही करना है और gratitude journal सुबह उठते ही करना है, ठीक है। अब कल की जो प्रैक्टिस होगी ये हम लोग रिलेशनशिप को हील करने के लिए रखेंगे। तो इस रिलेशनशिप हील करने के लिए आपको तीन रिश्ते हील करना है, ठीक है। Heal your relationship next practice है। तो इसमें आपको तीन रिश्ते को हील करना है। अब जिन तीन लोगों के साथ आपकी बनती नहीं है आप उनका फोटोज लेंगे, ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटोज लेंगे तो चलेगा, लेकिन ट्राई करो मोबाइल का नहीं, आप प्रिंट आउट लेकर आए, ठीक है। प्रिंट आउट लेकर आएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, कलर प्रिंट आउट ले सकते हैं। और जो लोग बिल्कुल प्रिंट आउट नहीं ले सकते हैं वो लोग ही मोबाइल पर रखिएगा। अगर आप प्रिंट आउट ले सकते हैं तो अच्छी बात है, आप लेके आइएगा। तीन रिश्ते, ठीक है, जो आपको हील करनी है, ठीक है, ऐसे लोगों के रिश्ते जो आपको हील करनी है। अगर बाय चांस सोचो कि तीन रिश्ते हैं लेकिन आपको ऐसा नहीं है कि किस एक का हील करना है, आपका बहुत अच्छा चल रहा है, तो फिर भी आप उसका फ़ोटो को रखिएगा। क्यों? क्योंकि आपका रिश्ता जो है वो वैसा ही मेंटेन रहना चाहिए या उसमें और भी ज़्यादा प्यार बढ़ना चाहिए, ठीक है। तो जो एकदम हील करने वाले रिश्ते हैं, जो देख के आपको गुस्सा आ जाए ऐसे इंसान के ऊपर, तो उनका भी फ़ोटो रखिए, ठीक है। और अगर तीनों में से सोचो एक का फ़ोटो जो है वो एक का पर, एक जो पर्सन है उसके साथ आपकी अच्छी बनती, अच्छी बॉन्डिंग है, उनका भी आपको फ़ोटो लेना है, ठीक है। अगर आपके पास तीनों वैसे वाले रिश्ते नहीं, चैलेंजिंग वाले रिश्ते नहीं है तो ठीक है। सो तीन फ़ोटोज़ आपको कलेक्ट करके रखने हैं और आगे की जो प्रैक्टिस है वो मैं कल आपको बताऊंगी, ठीक है। सो आज का वीडियो आपको क्या कैसा लगा है, कैसे आपको आप सीख रहे हो, क्या सीख रहे हो, क्या प्रैक्टिस कर रहे हो, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आपको अगर मेरे से हीलिंग कोर्सेज सीखने हैं, आपको मेरे से काउंसलिंग लेनी है, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine one six seven nine one seven six four four पर। सो आज के लिए सिर्फ और सिर्फ इतना ही, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। I love you all, stay positive, stay blessed and divine blessing. See you.